तो लग रहा है ना कितना अट्रैक्टिव नाश्ता जिसको देखते ही खाने का मन हो जाए। तो हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ ब्रेड की एक ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे जो खाने में बहुत ही टेस्टी है और बनाने में बहुत ही आसान है। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं।
अब हम एक खल्लड़ लेंगे और इसमें ऐड करेंगे छः से सात लहसुन की कलियाँ। साथ ही हम इसमें डालेंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसको हमने रफली चॉप कर लिया है और दोनों चीज़ों को हम कूट लेंगे। तो दोनों चीज़ों को हमें थोड़ा सा बारीक ही कूटना है। आप चाहें तो इसकी जगह जिंजर गार्लिक पेस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो अदरक और लहसुन हमारे बारीक हो गए हैं। अब हम एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसमें ऐड करेंगे अपना बचा हुआ अदरक और लहसुन का पेस्ट। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पुदीना और थोड़ी सी हम डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन टेबल स्पून मेल्टेड बटर। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा डालेंगे हम ऑरिगेनो और सभी चीज़ों को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम एक कटोरी में डेढ़ टेबल स्पून पिज़्ज़ा सॉस लेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ टेबल स्पून टोमेटो सॉस और इसमें भी हम थोड़े से चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो मिक्स कर लेंगे। तो सभी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो पिज़्ज़ा के लिए हमारी सारी तैयारी हो गई है।
अब यहाँ पर हम लेंगे ब्रेड। तो ब्रेड हम यहाँ पर एकदम ताज़ी लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर आटे की ब्रेड भी ले सकते हैं। और इस ब्रेड पर हम बटर लगाएँगे। तो ये वही बटर है जिसमें हमने जिंजर गार्लिक पेस्ट मिलाया था। साथ ही हमने बारीक कटी हुई पुदीना और धनिया भी ऐड की थी। तो इस बटर को हम ब्रेड पर अच्छे से लगा लेंगे और ब्रेड की दूसरी साइड पर भी हम बटर को अच्छे से लगाएँगे। अगर आप जिंजर गार्लिक पेस्ट पसंद नहीं करते हैं तो आप नॉर्मल बटर भी इस पर लगा सकते हैं, लेकिन जिंजर गार्लिक पेस्ट बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है। तो इस तरीके से हम चार से पाँच ब्रेड पर बटर को अच्छे से लगा लेंगे। अब हम चाकू की सहायता से ब्रेड को दो भागों में इस तरीके से डिवाइड कर लेंगे। तो सभी ब्रेड को हम कट करके दो भाग में डिवाइड करते जाएँगे। अब मैंने यहाँ पर अवन वाला एक बर्तन ले लिया है और ब्रेड का एक पीस लेंगे और इसको हम इस पर इस तरीके से रख लेंगे और दूसरे पीस को हम इस पर इस तरीके से रखेंगे। सेम प्रोसेस से हम सारे ब्रेड के पीस को इस तरीके से इस पर रखते चले जाएँगे, जिससे ब्रेड्स हमारी जो है सर्कल का रूप ले लेंगी। अब हम चीज़ स्लाइस लेंगे और उनको हम इस तरीके से इस पर रखते जाएँगे। तो चीज़ स्लाइस से हमें पूरे सर्कल को इस तरीके से कवर कर लेना है। अब जो हमने पिज़्ज़ा सॉस और टोमेटो सॉस का मिक्सचर बनाया था उसको हम इस पर इस तरीके से लगा लेंगे। आप इसको अपने पसंद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा लगा सकते हैं। अब हम इस पर मोजरेला चीज़ डालेंगे जिसको हमने कद्दूकस कर लिया है और मोजरेला चीज़ को भी हम इस पर अच्छे से फैला लेंगे। मैं यहाँ पर थोड़े से ज़्यादा चीज़ का ही यूज कर रही हूँ। अब हम थोड़ी सी सब्जियाँ रख लेंगे। तो सब्जियों में हम थोड़ा सा प्याज, स्वीट कॉर्न और खीरा रखेंगे। आप चाहें तो इस पर शिमला मिर्च भी रख सकते हैं। प्याज को हमने छोटे पीसेस में कट कर लिया है और खीरा को भी हमने थोड़े छोटे पीसेस में ही कट किया है। साथ ही हम इस पर ऑलिव्स भी रख लेंगे।
ऑलिव्स को भी हम चारों तरफ फैलाते हुए अच्छे से रख लेंगे। अब हम एक बार फिर से इस पर मोजरेला चीज़ डालेंगे। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, इसको बच्चे बहुत ही पसंद करेंगे, साथ ही बड़ों को भी बहुत ही पसंद आएगी। अब हम इस पर चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर लेंगे। आप इसको कढ़ाई या ओवन किसी में भी बेक कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें थोड़े से ऑरिगेनो भी ऐड करेंगे। कढ़ाई में आप इसको मीडियम फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए बेक कर लें और ओवन में हम इसको 180 डिग्री सेंटीग्रेड पर 15 से 16 मिनट के लिए बेक करेंगे। ओवन में आप इसको एक बार चेक भी कर लें, क्योंकि हर ओवन की क्वालिटी अलग-अलग होती है। तो ये लीजिए, मेरा तो नाश्ता बेक होकर तैयार है। तो लग रहा है ना कितना यम्मी, जिसको देखते ही खाने का मन हो जाए। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।